है लो एब्रीवान वेलकम तू इंडिया बडी आप सभी का स्वागत आपके अपने चैनल इंडिया बडी में स्टुडेंट्स आज में पूरा स्टेट में क्या हुआ सारे स्टेट का क्या अपडेट है 12th standard के लिए रिलेटेड 10th standard से सब कुछ मैं आपको बताने वाला सारे स्टेट के बारे में बताने वाला तो प्लीज इस वीडियो को आप लास्ट देखिए जितना हो सके उतना आप अपने दोस्तों को शेर कर दीजिए यह वीडियो बहुत ज्यादा मैं एक मिनिट आप से लेना चाहता हूं उसके बाद मैं एक चीज स्टार्ट करने वाला हूं मैंने एक चीज ऑब्जर्व किया कि यूट्यूब पे बहुत लोग जो थे वह अब एक ऐसे आप के लिए काम करने को जा रहा है कि जो आप इंडिया के फ्रेंडली देशों में नह है। है कि कुछ आप्स के आड चल रहे हैं और चीजे चल और हमारे जो अच्छे यूट्यूबर मदी वह भी कुछ पैसे के लिए उनके साथ काम करें पकिस्तान के टॉप एड्यूकेशन आप टॉप कर रहे हो मतलब कुछ पैसे के लिए आप इस तरीके से गिर जा रहे है क मतब वो एक सारी चीजे समझो कि कुछ पैसे के लिए हम ऐसे की तरफ ना जाए कि जो इस तरीके से मैं आपको बताता हूं ऐसे एप हमको भी कॉन्टेक्ट कर रहे थे मैं यह सारी चीजे बताना नहीं चाहता था लेकिन देखिए हमने उनको रिप्लाइ कैसे दिया है यह मेरी टीम ने रिप्लाइ दिया आफ्टर डिस्कसिंग विट अवर सर यानि मेर से एन अनलाइजिंग यॉर आप वी फाउंड यॉर आप इस टॉप एजुकेशन आप अफ नॉन इंडिया फ्रेंडली कंट्रीज सो वी केनाट प्रमोट यॉर आप मतब हमको पैसे दे रहे थे अ आप से बच्चे मिलेंगे आप पढ़ाओगे फिर उसके बाद जो आप कमाओगे अंदन इड़ गो बैक अगें टु दोस कंट्रीज ठीके भले तुम उसके उस कंट्री के तुम उस तरीकी से काम कर रहे हैं इसमें हमारे खुद के यूट्यूबर्स भी इसमें जुड़ ग आप पाकिस्तान आपको मालूम पढ़ जाएगा कि क्या है तो चलिए स्टुडेंट हम स्टार्ट करते सबसे पहले महारास्टा के 10 12 के स्टुडेंट के लिए बात कर लेते हैं वर्शाग आइकवाड मैडम ने बहुत लोग ने बोला कि सार बताई हैं वर्शाग स्सी में बोला है तो वह स्सी के लिए भी इस चीज को एप्लीकेबल रखेंगे तो क्या है इसको हम पूरा देख लेते हैं इसका पूरा त्रेंट तो यहां पर उन्होंने बोला है मतलब आप बिना एक्जाम के मतलब अगर यह चीज को बोल सक रहे हैं तो डेफिनेटली एससी के लिए भी वह यही चीज को अप्लाइब करेंगे तो अब पूछेंगे हमारा क्या होगा सब्सक्राइब करने को सोच रहें तो तो आपनेशल करेंगे लेकिन इसका डिसीजन क सब्सक्राइब करेंगे तो यह सारी चीज है तो टेंट की स्टूडेंस एंड ट्वेल के स्टूडेंस महारास्ट्रा के जितने भी स्टूडेंस से आप खुश हो जाईए कि लगबग आपका पेपर टेंट का तो कैंसल होगा दो दिन में आपको पता चल जाएगा इंटरनल लेवल पर तो मैं वह सारी चीज आपको बताऊंगा कि कैसे आपको स्कूर करना है क्या करना है सब कुछ मैं आपको बताऊंगा तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए और हम बढ़ते कि कुछ और चीजों को कि आज क्या हुआ तो पहली चीज बता देता हूं सब्सक्राइब आपको बढ़ते हैं या वह सेंटरल रात की बताएगा और तख्लीफ टकलिफ है लेगन जितने भी स्टेट वाले आपको टेंशन लेने की जड़ते हैं चाहिए तो आपने बुक से लिख सकते हैं तो आज दिन भर में क्या हुआ और क्या बड़ी खबर है क्या चीजे बहुत सारे स्टेट्स ने अपना पेपर कैंसल कर दिया तो वह हम देख लेते हैं तो सबसे पहली चीज हम देख लेते हैं कि सी बेसे दो ऑप्शन दिया है कि आपके यह क्लास 10 जो सरी टेंट क्लास 12 के लिए मेजर पेपर का यूपी के लिए बोला जा रहा है कि जो एजुकेशन मिनिस्टर है उन्होंने दिनेश शर्मा सर ने बोला कि वह योगी आधित्यना सब्सक्राइब के लिए जाएगा दिल्ली गवर्मेंट इस नौट इन फेवर आफ कंड़क्टिंग सी बेसी क्लास 12 एक्जाम तो डिल्ली के भी जो स्टेट बोर्स की भी रहेंगे वहां पे भी पेपर कैंसल होंगे ठीके सिसोद्या सर ने खुदी बोला है कि तमिल आगे हम देखेंगे कि सी बेसी दो ऑप्शन दिये थे और पेपर कंड़क्शन का तो प्रॉब्लम था तो यहां पर अब है कि करनाटक के स्टुडेंगे कि सर हमारा क्या होगा देखिए जितने भी स्टुडेंस है इसमें क्लियर में बोलो कि मैजॉरिटी जो यह स्टेट से है वह चाहते है कि पेपर कंड़क्श हो देखो मैनी स्टेट्स फेवर होल्डिंग क्लास 12 बोर्ड एक्जाम ठीक है सी बीसी का जो दो तरीका है तो अब मैं इसमें बोल दिया और हम इसे मान जाएंगे नहीं लेकिन जहां पर थोड़ा मतलब मैं बोलता हो कि 36 गड़ से दूसरी इंपॉर्टन चीज है बहुत लोग बुलेंगे सर इस तरीके से अगर मार्क्श देंगे तो क्या होगा मैं आपको एक चीज बताता हूँ 12 के लिए या 10 के लिए आपको सिव आपके पास एक रिजल्ट होना चाहिए ऐसे बहुत अफवा फैला दी गई है कि अगर आपके पास यह नहीं रहा तेंथ का मार्क्स नहीं रहे तो नौकरी में तकलिब नहीं आपके पास सिर्फ रिजल्ट होना चाहिए और रिजल्ट में पचास या 60 पर संट के उपर मार्क्स नो प्रॉबलम आगे आपकी जो भी नोकरी लगती है आप फॉरं में भी जाते हो आपके पास सिर्फ पूछते कि आपके पास 12 तेंथ में 60 पर संट के उपर हो ना बस मतब यह वाली चीज तो उतना आप हैंडल कर लोगे डेफिनेटल आपको मिल भी जाएगा तो इतना टेंशन लेने की जरुत में सिर्फ हां आपके पास रिजल्ट होना चाहिए एक्जाम कैंसल होगा तो चलेगा बहुत लोग सोच रहें कि एक्जाम कैंसल होगा तो हमारा करियर खराब होगा अगर आप स्कॉलर हो तो आप 12 वाले तो यह नीट सीट एगर साइंस के लिए आप जा रहे हो आपने एंटरेंस पर फोकस किजिए और उस चीज पर ध्यान दीजिए त तक भी मुझे सपोर्ट मिलेगा तो मैं उस चीज के लिए फाइट करूंगा जिन स्टेट के लिए चाहते कि मैं फाइट करूंगा तो प्लीज अपने कमेंट में आप लिखी हो स्टेट का नाम और कौनसा आपका बोड है तो सबसे इंपॉर्टन चीज यह ता और की जनरेट होगा वह डेफिनेटली सोसाइटी के लिए आगे यूज होने वाला है उन गरीब बच्चों के लिए या वो विद्धा आश्रम में इस्तमाल होगा तो आप भी इस तरीके से कॉंट्रिबूट कर सकते हैं जितना हो सके उतना आप चैनल को सबस्क्राइब है तो थैंक यू वेरी मच्च फो वाचिं इंडिया बड़ी जै हिंद